नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आर के क्लासेस में। BPSC PT NCERT series में हम लोग हिस्ट्री को कवर कर रहे हैं, जिसमें कि आज हम लोग सातवां लेसन जो कि नए प्रश्न नए विचार, इस पर चर्चा करेंगे। इससे पहले कुल छः अध्याय को हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। यदि आपने उसको नहीं देखा है तो उसको आप देख सकते हैं। बाकी सभी का पीडीएफ जो है आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। अभी आपके पास अगर आप 69 दे रहे हैं तो काफ़ी अच्छा समय है, काफ़ी ज़्यादा समय है। तो एनसीईआरटी को तो अब आपको हर हाल में शामिल करना ही होगा, जो कि अभी तक बहुत कम लोग ही इसको देखते थे। लेकिन इस बार का जो प्रश्न है वो देख के आपको अब इसमें उतरना होगा। तो खैर चलिए शुरू करते हैं आज का अपना लेसन सेवन। देखेंगे पहला प्रश्न क्या है। कहता है कि बुद्ध द्वारा पहली बार उपदेश देने की महत्वपूर्ण घटना की स्मृति में कहाँ एक स्तूप का निर्माण किया गया था। ऑप्शन दिख रहा है हम लोग को जवाब सारनाथ में। अर्थात ध्यान रखिएगा कि बुद्ध ने जो पहली बार उपदेश दिया था, इस महत्वपूर्ण घटना की याद में सारनाथ में एक स्तूप का निर्माण किया गया था। ध्यान रखिएगा। कहता है कि बुद्ध का जन्म लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ था। ये शाक्यगण के क्षत्रिय राजकुमार थे। ध्यान रखिएगा, बुद्ध कौन थे? क्षत्रिय राजकुमार शाक्यगण के। बुद्ध को बोधगया में पीपल वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ। वाराणसी के निकट सारनाथ में सर्वप्रथम बुद्ध के द्वारा उपदेश दिया गया था। ध्यान रखिएगा, सर्वप्रथम बुद्ध के द्वारा उपदेश कहाँ दिया गया था? सारनाथ में। इसी घटना की स्मृति में यहाँ स्तूप का निर्माण हुआ था। बुद्ध ने अपनी शिक्षा सामान्य लोगों को प्राकृत भाषा में दी ताकि लोग उसे आसानी से समझ सकें, परंतु इनका लेखन कार्य सामान्यतः पाली भाषा में हुआ था। ध्यान रखिएगा, जो बोलने की जो बात थी, जो शिक्षा दी गई थी वो प्राकृत भाषा में और लेखन कला हुआ था पाली भाषा में। आगे कहता है कि बुद्ध की मृत्यु कुशीनारा नामक स्थान पर हुई थी। तो ये चीज़ें हमें फैक्ट ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न देखिए है, बुद्ध की शिक्षाओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, बुद्ध ने दुख का कारण तृष्णा लालसा को बताया है। आगे कहता है, उन्होंने कहा है कि आत्म संयम अपनाकर मनुष्य तृष्णा से मुक्ति पा सकता है। कौन सा कथन सही है? देखते हैं। तो सही जवाब इसका होगा ऑप्शन नंबर सी, दोनों ही कथन सही है। बुद्ध ने जीवन में दुख का कारण तृष्णा, लालसा को बताया है और उन्होंने कहा कि आत्मसंयम का मार्ग अपनाकर तृष्णा मतलब लालसा से मुक्ति पाई जा सकती है। हालांकि आज के दौर में ये काफ़ी मुश्किल चीज़ें हैं ये सभी। कहता है निम्नलिखित कथन में से कौन सा कथन जैन सिद्धांत के अनुरूप है? कथन एक में है कि अहिंसा का पालन करना चाहिए। दो कहता है कि किसी जीव को ना तो कष्ट देना चाहिए और ना ही उसकी हत्या करनी चाहिए। कौन सा सही है? तो ध्यान रखिए दोनों ही कथन सही है, क्योंकि अहिंसा जो है ये जैन धर्म का परम लक्ष्य था और जीव को नहीं मारना चाहिए। यहाँ तक कि खेती में भी जीव जो है तो जीव जो होते हैं वो मर जाते हैं, इसलिए इन्होंने खेती के लिए भी मना किया। भगवान जाने कि अगर ये खा क्या सकते थे हम लोग, खेती नहीं होती तो। खैर ये ध्यान रखना है कि जैन धर्म का प्रमुख जो है लक्ष्य अहिंसा था। कहता है उपर्युक्त दोनों कथन सही है। जैन शब्द जिन शब्द से निकला है, जिसका अर्थ है विजेता। ध्यान रखिएगा जिन का अर्थ क्या होता है? विजेता। महावीर ने कहा था सभी जीव जीना चाहते हैं, सभी के लिए जीवन प्रिय है, अतः दोनों कथन सही है। महावीर स्वामी का जन्म लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ था। ये वज्जी संघ के लिच्छवी कुल के क्षत्रिय राजकुमार थे। ध्यान रखिएगा बुद्ध शाक्य गण था। ये है वज्जी संघ के लिच्छवी कुल के क्षत्रिय राजकुमार। आगे कहता है कि महावीर ने 30 वर्ष की उम्र में घर छोड़ा, जंगल में रहने लगे। 12 वर्ष का कठिन एवं एकांकी जीवन व्यतीत करने के बाद इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या है। जन साधारण जन भी महावीर और उनके अनुयायियों की शिक्षाओं को समझ सके। महावीर और उनके अनुयायियों ने अपनी शिक्षा जो है ये प्राकृत भाषा में दी। कथन और कारण जो है बता रहा है सही व्याख्या है या सही व्याख्या नहीं है। कथन कारण, कथन सही, कारण गलत, कारण सही, कथन गलत। सही जवाब है ए और आर दोनों ही सही है और आर ए का सही व्याख्या है। कहता है कि सामान्य बोलचाल की भाषा ही प्राकृत भाषा कहलाती थी। प्रचलन क्षेत्र के आधार पर उनके अलग-अलग नाम थे, जैसे मगध में बोले जाने वाली प्राकृत भाषा मागधी कहलाती थी। महावीर ने अपनी शिक्षा के लिए प्राकृत भाषा का चुनाव किया ताकि आम जनता उन्हें अच्छे से समझ सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है।
निम्नलिखित में कौन सा कथन बौद्ध संघ के संदर्भ में सही है? कहता है संघ भिक्षु और भिक्षुणियों का एक संगठन था। नेक्स्ट है कि संघ में रहने वाले बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाए गए नियम विनय पिटक में मिलते हैं। ऑप्शन देख रहे हैं आप, तो इसका सही जवाब है सी, एक और दोनों सही है। क्या है देखते हैं। कहता है संघ जो है ये भिक्षु और भिक्षुणियों का संगठन था जहां घर का त्याग करने वाले लोग एक साथ रह सकते थे। आगे कहता है कि संघ में रहने वाले बौद्ध भिक्षुओं और भिक्षुणियों के लिए बनाए गए नियम ये विनय पिटक नामक ग्रंथ में उल्लेखित हैं। अब आपको कमेंट करके बताना है कि विनय पिटक की रचना जो है ये किसने की थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा कथन बौद्ध संघ के संदर्भ में सही नहीं है? कथन देखते हैं क्या क्या है। संघ के पुरुषों और स्त्रियों के रहने के लिए अलग-अलग व्यवस्था थी। कहता है कि सभी व्यक्ति संघ में प्रवेश ले सकते थे। फिर कहता है कि संघ में प्रवेश के लिए बच्चों को अपने माता-पिता से अनुमति लेनी होती थी। और चौथा है कि विवाहित स्त्रियों को संघ में प्रवेश करने के लिए अपने माता-पिता से अनुमति जो है ये आवश्यक होता था। तो कह रहा कौन सा सही नहीं है, तो ध्यान रखिए ऑप्शन नंबर डी क्या कहता है देख लीजिए आप। विनय पिटक से पता चलता है कि संघ में सभी व्यक्ति प्रवेश ले सकते थे और पुरुषों और स्त्रियों के रहने के लिए अलग-अलग व्यवस्था थी। आगे कहता है कि संघ में प्रवेश के लिए बच्चों को अपने माता-पिता से, दासों को अपने स्वामियों से, राजकर्मियों को अपने राजा से और कर्जदारों को अपने देनदारों से अनुमति लेनी होती थी। आगे कहता है विवाहित स्त्री को संघ में प्रवेश के लिए अपने पति से अनुमति लेना आवश्यक था, न कि माता-पिता से, इसलिए ये कथन गलत हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। कुछ शैलकृत गुफाओं को विहार कहते हैं। विहार, विहार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कहता है कि विहार जो है ये बौद्ध भिक्षुओं और भिक्षुणियों की शरण स्थली थी जो बाद में निवास स्थल में बदल गया। आगे कहता है प्रायः किसी धनी व्यापारी, राजा अथवा भूस्वामी द्वारा दान में दी गई भूमि पर विहार का निर्माण होता था। कौन सा कथन इसमें सही है?
ऑप्शन नंबर सी दोनों कथन सही है। क्या कहता है देख लीजिए आप कि विहारों के संदर्भ में उपर्युक्त दोनों कथन सत्य है। महाराष्ट्र में स्थित कार्ले की गुफाएं एक विहार का उदाहरण है। इसमें क्या था, आपने देखा कि विहार जो है ये पहले शरण स्थली थी, बाद में निवास स्थल बदल गया। और ये जो विहार होते थे किसी धनी व्यापारी, राजा अथवा भूस्वामी द्वारा दान में दिए गए भूमि पर इसका ही निर्माण होता था। चलिए आगे देखते हैं। सुमेलित करना है सूची एक सूची दो से। आश्रम व्यवस्था और उद्देश्य का। ब्रह्मचर्य, ब्रह्मचर्य क्लियर है, आसान सवाल है कि सादा जीवन बिताकर वेदों का अध्ययन करना, ठीक है। फिर कहता है गृहस्थ, तो गृहस्थ का हम लोग लगाएंगे विवाह कर गृहस्थ के रूप में रहना। वानप्रस्थ, वानप्रस्थ में क्या लगा सकते हैं कि जंगल में रह रहकर साधना, और संन्यास सब कुछ त्याग कर सन्यासी बन जाना। देखिए क्या कहता है कि आश्रम व्यवस्था के अंतर्गत चार आश्रमों की व्यवस्था की गई थी, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। ब्रह्मचर्य के अंतर्गत ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य से अपेक्षा की जाती थी कि इस चरण के दौरान वे सादा जीवन बिताकर वेदों का अध्ययन करेंगे। गृहस्थ आश्रम के अंतर्गत उन्हें विवाह कर एक गृहस्थ के रूप में रहना होता था। वानप्रस्थ के अंतर्गत जंगल में रहकर साधना करनी थी। अंततः उन्हें सब कुछ त्याग कर सन्यासी बन जाना था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि आश्रम व्यवस्था में प्रायः स्त्रियों को वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी। कारण है उन्हें अपने पतियों द्वारा पालन किए जाने वाले आश्रमों के नियमों का ही अनुसरण करना होता था। सही पूछ रहा कौन सही कौन गलत, कारण ऑप्शन नंबर बी, अर्थात कि ए और आर दोनों सही है लेकिन सही स्पष्टीकरण नहीं है। क्यों नहीं है देख लेते हैं। अच्छा दिया ही नहीं है। ए और आर दोनों सही है परंतु आर ए की व्याख्या नहीं करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन, जिस समय बुद्ध उपदेश दे रहे थे उस समय या उससे भी थोड़ा पहले दूसरे अन्य चिंतक भी कठिन प्रश्नों का उत्तर ढूंढने का प्रयास कर रहे थे। ये चिंतक उपनिषदों से संबंधित थे। इन उपनिषदों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। क्या है कथन? उपनिषद उत्तर वैदिक ग्रंथ का हिस्सा था। फिर कहता है उपनिषद का शाब्दिक अर्थ होता है गुरु के समीप बैठना।
तीसरा कथन है कि इन ग्रंथों में अध्यापकों और विद्यार्थियों के बीच बातचीत का संकलन किया गया है। कौन सा कथन सही है? तो देखते हैं सही जवाब क्या है। एक, दो, तीन, तीनों कथन सही है। उपनिषद उत्तर वैदिक ग्रंथों का हिस्सा है। इसका शाब्दिक अर्थ होता है गुरु के समीप बैठना। आगे कहता है कि इन ग्रंथों में अध्यापकों और विद्यार्थियों के बीच बातचीत का संकलन किया गया है। प्रायः ये विचार सामान्य वार्तालाप के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं। जो वाद विवाद या जो बातचीत हो रहा है गुरु एवं छात्र के बीच में, उसी में उसी चीज़ों का इसमें संकलन किया गया है। कहता है इन चिंतकों में अधिकांश का यह मानना था कि इस विश्व में कुछ तो ऐसा है जो अस्थायी है और मृत्यु के बाद भी बचा रहता है। उन्होंने इसका वर्णन आत्मा तथा ब्रह्म अथवा सार्वभौमिक आत्मा के रूप में किया है। वे मानते थे कि अंततः आत्मा तथा ब्रह्म एक ही है। उपनिषद मुख्य रूप से आप समझ सकते हैं फिलॉसफी का इसमें चर्चा है। आगे कहता है उपनिषदों के संकलित वार्तालापों चर्चाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा सही नहीं है? देख लीजिए क्या कहता है। इन चर्चाओं में भाग लेने वाले अधिकांश पुरुष ब्राह्मण तथा राजा होते थे। आगे कहता है कि कभी-कभी गार्गी जैसी स्त्री विचारकों का भी उल्लेख इसमें मिलता है। फिर कहता है विद्वता के लिए प्रसिद्ध गार्गी राज दरबार में होने वाले वाद विवाद में भाग लिया करती थी। और अगला है कि निर्धन व्यक्ति भी इस तरह के वाद विवाद में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते थे। सही जवाब देखते हैं कौन सा कथन सही नहीं है उपनिषद की संकलित वार्तालाप के बारे में। ऑप्शन नंबर डी, अर्थात निर्धन व्यक्ति भी इस तरह के वाद विवाद में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते थे। क्यों नहीं है देखते हैं। ए बी सी सही है परंतु डी गलत है। निर्धन व्यक्ति इस तरह के वाद विवाद में बहुत कम हिस्सा लेते थे, ना कि बढ़ चढ़कर। कहता है इस तरह का एक प्रसिद्ध अपवाद सत्यकाम जाबल का है। बहुत अच्छा सवाल है, पूछा हुआ सवाल है, ध्यान रखिएगा। कहता है सत्यकाम जाबल का नाम उसकी दासी माँ के नाम पर पड़ा था। सत्यकाम के मन में सत्य जानने की तीव्र जिज्ञासा उत्पन्न हुई। गौतम नामक एक ब्राह्मण ने उन्हें अपने विद्यार्थी के रूप में स्वीकार किया। बाद में वे अपने समय के सर्वाधिक प्रसिद्ध विचारकों में से एक बन गए। उपनिषद के कई विचारों का विकास बाद में प्रसिद्ध विचारक शंकराचार्य के द्वारा किया गया था। तो ध्यान रखना, निर्धन व्यक्ति जो इसमें कभी-कभी हिस्सा लेते थे। सबसे अच्छा उदाहरण है सत्यकाम जाबल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है।
कौन सा कथन सही नहीं है? जैन धर्म का समर्थन मुख्यतः व्यापारियों द्वारा किया गया। आगे कहता है कि किसानों के लिए जैन धर्म के नियमों का पालन अत्यंत कठिन था, क्योंकि फसल की रक्षा के लिए उन्हें कीड़े मकोड़ों को मारना पड़ता था। आगे कहता है, बाद की सदियों में उत्तर भारत के साथ साथ जैन धर्म का विस्तार गुजरात, तमिलनाडु और कर्नाटक में भी हुआ। वर्तमान में उपलब्ध जैन धर्म की शिक्षाएं उत्तर प्रदेश के कुशीनगर नामक स्थान पर लिखी गई थी। कौन सा कथन सही नहीं है ये पूछ रहा है, तो ध्यान रखिए ऑप्शन नंबर डी जो है ये गलत है। कहता है ए बी सी सही है परंतु डी गलत है, क्योंकि जैन धर्म की जो वर्तमान में उपलब्ध शिक्षाएं हैं इसका लेखन 1500 वर्ष पूर्व गुजरात के वल्लभी नामक स्थान पर हुआ था, ना कि उत्तर प्रदेश में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। कहता है कि जैन नाम से जाने गए महावीर के अनुयायियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। उन्होंने उन्हें भोजन के लिए भिक्षा मांगकर सादा जीवन बिताना होता था। महावीर के अनुयायियों के बारे में कह रहा है कि उन्हें भिक्षा मांगकर सादा जीवन बिताना होता था। फिर कहता है उन्हें पूरी तरह ईमानदारी से रहने तथा चोरी न करने की सख्त हिदायत थी। नेक्स्ट है कि उन्हें ब्रह्मचर्य का पालन करना होता था, पुरुषों को वस्त्रों सहित सब कुछ त्याग देना पड़ता था। कौन सा कह रहा है सत्य है? तो ध्यान रखिए 1 2 3 सभी कथन सत्य है। उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। इन्हीं कारणों से अधिकांश व्यक्तियों के लिए ऐसे कड़े नियमों का पालन कठिन था। ठीक है, फिर भी हजारों व्यक्तियों ने नई जीवन शैली को जानने और सीखने के लिए अपने घरों को छोड़ दिया। आपको घर छोड़ देना है, कपड़े का त्याग कर देना है, आपको भिक्षा मांगकर जीवन व्यतीत करना है, चोरी नहीं करना है, खेती नहीं करना है, तो काफ़ी कड़े नियम थे, है ना। नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है। बुद्ध और जैन के युग में ही कुछ अन्य विद्वान भी खोज कर रहे थे। उन्हीं प्रसिद्ध विद्वानों में से एक विद्वान पाणिनि ने एक महत्वपूर्ण रचना की। संस्कृत भाषा की यह रचना संबंधित है, व्याकरण है संस्कृत भाषा, ध्यान रखिएगा। कहता है बुद्ध और जैन के युग में ही पाणिनि ने स्वरों और व्यंजनों को विशेष क्रम में रखकर सूत्र बनाए, जो बीज गणित के सूत्र से काफी मिलते जुलते थे। इन सूत्रों का प्रयोग कर उन्होंने संस्कृत भाषा के प्रयोग के नियम लघु सूत्रों के रूप में लिखे तथा अष्टाध्यायी नामक एक पुस्तक की रचना की, जो कि व्याकरण से संबंधित है। आसान सवाल था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है।
जरथुस्त्र और जरथुस्त्र एक ईरानी पैगंबर थे, उनकी शिक्षाओं के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? कहता है कि जरथुस्त्र की शिक्षाओं का संकलन जैन अवेस्ता नामक ग्रंथ में मिलता है। फिर कहता है कि जरथुस्त्र की मूल शिक्षा का सूत्र है सद्विचार, सद्वचन तथा सदकार्य। कौन सा पूछ रहा है सही है? दोनों ही सही होना चाहिए, देखते हैं। जी हाँ, दोनों ही सही है। क्या कहता है देख लीजिए, जरथुस्त्र ईरानी पैगंबर थे, उनकी शिक्षाओं का संकलन जेंद अवेस्ता नामक ग्रंथ में मिलता है। जेंद अवेस्ता की भाषा तथा इसमें वर्णित रीति रिवाज वेदों की भाषा और रीति रिवाजों से काफ़ी मिलते जुलते हैं। ठीक है, जेंद अवेस्ता किससे मिलता जुलता है? तो वेद से, ध्यान रखिएगा। आगे कहता है जरथुस्त्र की मूल शिक्षा का सूत्र है सद्विचार, सद्वचन तथा सदकार्य, अर्थात हे ईश्वर, बल, सत्य प्रधानता एवं सत्य विचार प्रदान कीजिए जिनके जरिए हम शांति बना सकें। आगे कहता है कि एक हज़ार से अधिक वर्ष तक जरथुस्त्रवाद ईरान का एक प्रमुख धर्म रहा। बाद में कुछ जरथुस्त्रवादी ईरान से आकर गुजरात और महाराष्ट्र के तटीय नगरों में बस गए। वे लोग ही आज के पारसियों के पूर्वज हैं, ध्यान रखिए। नेक्स्ट है कि जातक कथाओं का संकलन निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया था? तो हम लोग जानते हैं जातक बौद्ध धर्म से संबंधित है, बुद्ध अनुयायियों के द्वारा। ठीक है, चलिए लेसन एट आ गया जो कि करेंगे अगले अध्याय में, अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया। उम्मीद है आपको ये लेसन देखा होगा, आपने पूरा यहाँ तक पहुँचे हैं तो वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें, वीडियो को पूरा देखें। रिवीजन के लिए इसको आप टू एक्स पर देख सकते हैं या पीडीएफ से आप पढ़ सकते हैं, लेकिन आप रिवीजन हर हाल में करें। आप जो पढ़ते हैं उसको तो ज़रूर पढ़ें, अपने लय में अपने हिसाब से तैयारी करें, लेकिन अगर आप एनसीईआरटी को देखते हैं तो प्लस पॉइंट है। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।